हेलो गाइस, आज हम sleeveless blouse बनाने वाले हैं। इसे बनाने का तरीका इतना ज़्यादा इजी है। अगर आप बिगनर्स हो, पहली बार blouse सिलना चाह रहे हो तो आप एक बार ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। डेफिनेटली perfect blouse सिलना आप सीख जाओगे। ये फटाफट स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए हमने इस तरह से अस्तर को फोल्ड कर लिया है सेंटर से। साढ़े तेरह इंच की हमें लेंथ लेनी है। इस तरह से हम लेंथ ले लेंगे। शोल्डर हमारा चौदह इंच का होता है, तो इस तरह से हम चौदह का आधा सात आएगा तो सात इंच पे इस तरह से निशान लगा लेंगे। आप देख सकते हैं सात इंच की हमें लेंथ लेना है, यानी कि हमारी ये स्लीव्स वाला भाग है। तो आप देख सकते हैं सात इंच की मैंने लेंथ ले ली है, तीन इंच की हमें चौड़ाई लेना है, एक इंच की हमें गोलाई लेना है। तीनों निशानों को आपस में इस तरह से मिलाते हुए एक राउंड शेप दे देना है। हमारा जो सीने वाला हिस्सा है जो भी हो उसका एक चौथाई भाग इस तरह से हमें ले लेना है। मेरा एक चौथाई भाग इस तरह से मैंने ले लिया, यानी कि बत्तीस से बत्तीस का एक चौथाई भाग हुआ आठ। तो इस तरह से मैंने निशान लगा लिया है। कमर पे हम एक इंच थोड़ा सा कम ले लेंगे, आप देख सकते हैं। इस तरह से दोनों निशानों को मिला लेना है। मार्जिन आप एक इंच की रख सकते हैं, लेकिन हमें रिस्क नहीं लेना है। आप अगर बिगनर्स हो तो आप डेढ़ इंच का हमें लेना चाहिए, क्योंकि हम फिटिंग करते हैं, एक्स्ट्रा कपड़ा कट करते हैं तो थोड़ा बहुत कटिंग। हम दूसरे ब्लाउजों की तरह इस blouse में भी इस तरह से थोड़ा सा डीपली निशान लगाकर कट कर सकते हैं, लेकिन मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से इसमें थोड़ा अंडर आर्म्स दिखने का चांस होता है, इसलिए मैं कट नहीं करूँगी, मैं दोनों पार्ट सेम रखूँगी। तो चलिए फटाफट से नेक कंप्लीट कर लेते हैं। नेक कंप्लीट करने के लिए हम इस तरह से चार इंच पर निशान लगा लेंगे। अगर आपको बड़ा नेक पसंद है आप साढ़े चार भी ले सकते हो। इस तरह से मैंने निशान लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, निशान लगाने के बाद इस तरह से थोड़ा सा शोल्डर को आगे की ओर बढ़ा लेंगे, ताकि हमारी जो शोल्डर की पट्टी है थोड़ी सी पतली आए। ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने शोल्डर को बढ़ा लिया है ताकि हमारी शोल्डर की पट्टी पतली आए। इस तरह से लेंथ मैंने छः की ले ली है। अब हम एक चौकोनी बॉक्स बना लेंगे कुछ इस तरह से, थोड़ा सा राउंड शेप दे देंगे ताकि अच्छा सा हमारा जो नेक बन के कंप्लीट हो जाए। ये देखिए, चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं। हम क्या करेंगे, आधा इंच इस तरह से फोल्ड करेंगे टेप को, साढ़े नौ पर निशान लगा लेंगे। हमें लेंथ चाहिए टक्स लगाने के लिए, इसलिए हमने इस तरह से निशान लगा लिया है। चौड़ाई हमारी इस तरह से सा, सात इंच का जो आधा होता है वो साढ़े तीन होता है, ले ली है। तो ये देखिए इस तरह से हम निशान लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, नीचे से भी गिन लेंगे। नीचे से गिनने पर इस तरह से साढ़े चार का आ रहा था तो मैंने एक निशान ड्रॉ कर लिया है। तो हम आइट साइड आधा आधा इंच निशान लगा लेंगे। दोनों निशानों को आपस में मिलाते हुए कुछ इस तरह से बना लेंगे। ये देखिए ओवरऑल हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम फटाफट से कट कर लेते हैं कैंची की सहायता से। ये देखिए जो भी हमने निशान लगाया था फटाफट निशान के ऊपर कैंची को इस तरह से कट करते हुए आगे बढ़ेंगे। नेक को भी कट कर लेंगे।
ये देखिए हमारा फ्रंट नेक कंप्लीट हो चुका है। जो भी मैंने मार्जिन लगाई है उस पर मैं थोड़े थोड़े नोचेस लगा दे रही हूँ ताकि हमें silai का पता चले कि हमें silai कहाँ से लगानी है। अब हम बैक वाला जो पार्ट है उसे कट करते हैं, जिसके लिए मैंने कुछ भी नहीं किया है। जो फ्रंट वाला पार्ट था उसको ही उठाकर इस तरह से रख लिया है और निशान से ड्रॉ कर लिया है, यानी कि वही के वही छाप दिया है। लेकिन मैं क्या करूँगी, पीछे वाला जो नेक है मुझे बड़ा चाहिए, यानी कि बहुत बड़ा। <laughs> अगर आपको बड़ा नेक चाहिए तो आप बड़ा भी कर सकते हो, लेकिन अगर आपको नॉर्मल साइज़ का चाहिए तो नॉर्मल भी कर सकते हो। इसके लिए अगर बड़ा नेक है तो टक्स है हमारा थोड़ा सा अगर साइड में भी ले लो आप तो कोई दिक्कत नहीं होती है पीछे वाला टक्स में। तो इस तरह से मैंने अच्छे से मटका गला कट कर लिया है। तो अब मैं फटाफट से इसे कट कर लूँगी निशान लगाकर। ये देखिए आप कोई भी नेक ले सकते हो आपके हिसाब से, और इसे भी हम कट कर लेंगे। कुछ भी नहीं करना है गाइस, जो हमने फ्रंट कट किया है उसे उठाकर इस तरह से रख लेना है, चारों तरफ निशान लगा लेना है और मन चाहा नेक पीछे वाला दे देना है आपको जैसा ठीक लगे। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से कट कर लिया है, दोनों पार्ट हमारे कट होके रेडी हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से एक कपड़ा लेंगे, जिस जो आपको blouse सिलना है वो कपड़ा ले लेंगे हम। कपड़े को मैंने फोल्ड कर लिया है, यानी कि कपड़े को मैंने डबल फोल्ड किया है। ये देखिए इस तरह से हमने रख लेना है। देखिए अब मैं निशान लगा लूँगी इस तरह से, ऊपर भी मैंने निशान लगा लिया है। अब हम कैंची की सहायता से कट कर लेंगे ताकि हमारे दोनों पार्ट कंप्लीट हो जाए फटाफट। ये देखिए अच्छी तरह से मैंने कट कर लिया, ऊपर से भी कट कर लेंगे। ये देखिए कितनी जल्दी हमारा कट हो चुका है। इस तरह से मैं निशान लगा लूँगी यहाँ पर। अब हम क्या करेंगे, जो मैंने कट किया था उसे खोल लिया है। एक दूसरे के ऊपर हमें कुछ इस तरह से रखना है। नीचे वाला जो भाग है वो सीधा रखना है, अस्तर उसके ऊपर रखना है। और आप अगर बिगनर्स हो तो पिन की सहायता से चारों तरफ अच्छी तरह से टक कर लेना है अस्तर को, ताकि वो अपनी जगह से हिले ना। अगर वो आप अच्छे खासे एक्सपीरियंस हो blouse में, अगर आपको अच्छा यानी कि बिना पिन की सहायता से blouse अच्छे से सिलते आता हो तो आपको पिन लगाने की ज़्यादा खास ज़रूरत नहीं है। ये देखिए चारों तरफ मैंने अच्छे से पिन लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से गले में silai लगाएंगे, शोल्डर में silai लगाएंगे और नीचे की ओर silai लगाएंगे। राइट साइड silai नहीं लगाना है। सेकेंड भी हमें सेम उसी तरह से करना है जैसा मैंने फर्स्ट में किया। ये देखिए इसके ऊपर भी मैंने सेम जैसा कि ऐसा अस्तर रख दिया है। फटाफट से पिनअप कर लूँगी। पिनअप करने के बाद हमें सेम प्रोसेस करना है, नेक में silai लगाना है, शोल्डर में silai लगाना है और नीचे की ओर silai लगाना है। ये देखिए दोनों पार्ट हमारे बन के रेडी हो चुके हैं। फटाफट से मैं silai लगा लेती हूँ। नेक को मैंने कुछ इस तरह से राउंड silai लगा ली है। शोल्डर में भी हमें silai लगाना है। ये देखिए बस यहाँ तक ही silai लगाना है राउंड। अब हम नीचे की ओर silai लगा लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा है उसे कट कर लेंगे कुछ इस तरह से।
छोटे छोटे नोचेस लगा देंगे ताकि अच्छे से टर्न हो। आइट साइड भी हमें नोचेस लगाना है। इस बात का ध्यान रखिएगा इस जहाँ पे भी टर्न हो ना वहाँ पे आप नोचेस ज़रूर लगाएं। आइट साइड हमें सिलाई नहीं लगाई थी, वहाँ से मैंने कुछ इस तरह से पलटा लिया है। ये देखिए हमने कोई भी एक्स्ट्रा पट्टी नहीं लगाई है, नेक में, शोल्डर में, नीचे हमने कुछ भी एक्स्ट्रा पट्टी लगा के फोल्ड नहीं किया है गाइस। डायरेक्ट अस्तर पे इस तरह से हमने blouse को रखकर कट करके सिलाई लगा ली है। इसमें कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, हमारा blouse जल्दी बन के रेडी हो चुका होता है। तो ये देखिए फटाफट से मैंने शोल्डर में, नेक में और नीचे की ओर सिलाई लगा ली है डबल। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमने निशान लगाया था उसको थोड़ा डार्क कर लेंगे ताकि दूसरी तरफ अच्छी तरह से छाप सके। इस तरह से फोल्ड करेंगे, सेंटर में पकड़ते हुए दूसरी तरफ अच्छे से छाप देंगे। ये देखिए दोनों निशानों को आपस में मिलाएंगे, रखेंगे और सीधी सिलाई लगा लेंगे। बहुत सिंपल और आसान तरीका है गाइस। ये देखिए आप चाहो तो इसमें स्पंज वाली जो कटोरी होती है वो डाल सकते हो, या फिर आप blouse के अंदर जो स्पंज वाली ब्रा होती है, स्पोर्ट्स ब्रा, वो भी पहन सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से हमने जो फर्स्ट वाला कट किया था वैसे हमने सेकंड पार्ट भी कट कर लिया है। अब हम इसे फोल्ड करके मैंने चारों तरफ सिलाई लगा ली है। सेंटर में इस तरह से निशान करके मैं दोनों तरफ सिलाई इसलिए लगा रही हूँ ताकि हम सेंटर में कट लगा सकें हुक लगाने के लिए। ये देखिए मेरे दोनों पार्ट बन के रेडी हो चुके हैं। हम दोनों पार्ट को एक दूसरे के तरफ रख लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें रखना है और शोल्डर को हमें इस तरह से जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है कट कर लेना है। अस्तर वाला पार्ट नहीं करना है, जो भी हमारा स्पंज वाला भाग है यानी कि जो हमारा कपड़े वाला भाग है उससे कट करना है और इस तरह से जमाते हुए रखना है, क्योंकि हमारा जो शोल्डर है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, इसलिए हमने पिन अप कर लिए। पिन अप करने के बाद हम सिलाई लगा लेंगे। सिलाई मैंने लगा ली है, कम से कम आधा इंच हमने जो टेप फोल्ड किया था ना उस पर मैंने सिलाई लगा ली है। हमारी फिटिंग बत्तीस इंच की थी, उसका आधा हुआ सोलह, तो सोलह इंच पे मैंने निशान लगा लिया है और इस तरह से हम निशान लगाकर दोनों तरफ अच्छी तरह से सिलाई लगा लेंगे। मैं दो दो सिलाई लगाऊंगी दोनों तरफ, तो आपने भी इस बात का ध्यान रखना है। ये देखिए हमारा जो शोल्डर है यानी कि जो हमारे आस्तीन है वो सात इंच की है। आप ध्यान रखिएगा कि जो हमारा आस्तीन वाला भाग होता है वो सात इंच का आना चाहिए। देखिए मैंने फटाफट से सिलाई भी लगा ली है। आप इस तरह से टक्स को भी सिलाई लगा सकते हो, लेकिन ये कोई प्रॉब्लम नहीं देता है गाइस। ये देखिए हमारा ओवरऑल जो blouse है बन के कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए फटाफट से और शॉर्टकट में आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आप ज़्यादा बोर ना हो। अब सेंटर में हम कट कर लेंगे। अब हम यहाँ बटन पट्टी, हुक पट्टी लगा लेंगे। आप जो भी लगाते हो, अगर हुक लगाना है आप हुक भी लगा सकते हो। यहाँ पर हम डोरी का निशान लगा लेंगे, यानी कि हमें डोरी लगानी है तो कुछ इस तरह से शोल्डर को मिलाते हुए कम से कम दो से तीन इंच नीचे की ओर इस तरह से यहाँ पर हम डोरी लगा लेंगे फटाफट से।
और नीचे हम बटन पट्टी लगा लेंगे और कांच पट्टी, ये देखिए हुक, हमें हुक लगाना चाहिए तो हम हुक लगाएंगे यहाँ पर। तो कम से कम दो से तीन हुक हमें लगाना है। हमारा जो blouse है बन के कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और आप ऊपर की ओर देख पा रहे होंगे जो हमने लटकन बनाए हैं, वो लटकन का वीडियो मैंने सबसे लास्ट में डाला है ताकि आप बोर ना हो ज़्यादा, जो blouse का वीडियो वो ज़्यादा अच्छी तरह से देख पाए। तो अगर आपको लटकन का वीडियो देखना है तो आप लास्ट में ज़रूर देखिएगा। ये देखिए हमारा जो blouse है परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बन के तैयार हो चुका है, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। ये देखिए कितना सुंदर हमारा जो blouse है बन के तैयार हुआ है। हम आपको इसका नेक बनाते आप देख सकते हो हमारा जो नेक है वो तो मैंने ऐसे ही मतलब बिना मेजरमेंट के कट कर लिया था, लेकिन कितना ब्यूटीफुल और परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको बड़ा नेक चाहिए तो आप ले सकते हैं, बड़ा छोटा आपके हिसाब से आप कर सकते हैं। ये देखिए हमारा जो फ्रंट नेक है वो छः इंच का समथिंग था और जो बैक नेक है आप देख ही सकते हो कम से कम दस ग्यारह का तो होगा ही। ये देखिए कितना ब्यूटीफुल और सुंदर हमारा जो blouse बन के तैयार हुआ है और इसकी जो बाजू की साइड है वो सेवन ही होना चाहिए। चलिए फटाफट से हम फुंदे बना लेते हैं, जिसके लिए हमने इस तरह से कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया है। अब हम इसे राउंड शेप में कट कर लेंगे, जिसके लिए हमने कुछ इस तरह से इसे फोल्ड करते हुए इस तरह से शेप दे दिया है, जिसके वजह से राउंड शेप में कट हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरह से हमने राउंड शेप में कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से पकड़ेंगे, फोल्ड करेंगे और थोड़ा सा जो घेरा है वो कम कर लेंगे, क्योंकि ज़्यादा घेरा भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए थोड़ा सा घेरा मैंने कम कर लिया है। अगर आपको ज़्यादा घेरा पसंद है आप रहने दे सकते हो। अब हम क्या करेंगे, इसे अस्तर पे इस तरह से उल्टा करके रख लेंगे और इस तरह से silai लगा लेंगे, फोल्ड कर लेंगे। जो गोलाई है उस पर ही silai लगाना है, फोल्ड करना है, चारों तरफ silai लगाना है। एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा है उसे कट कर लेना है। लेस लगा लेनी है कुछ इस तरह से, आप देख सकते हो। कोई भी लेस लगा सकते हो, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप वो लेस लगा सकते हो। दोनों झूमर को मैंने इस तरह से लेस लगा ली है और एक गोल्डन लेस में कुछ इस तरह से लगा लूँगी ऊपर से। ये देखिए इस तरह से ऊपर से मैंने गोल्डन लेस लगा ली है। सेंटर में डोरी को रखना है, silai लगाना है। ये देखिए इस तरह से मैंने silai लगा दी है। आप देख सकते हैं किनारे पे हमें डबल silai लगाना है ताकि silai हमारी जल्दी निकले ना। फोल्ड करना है। ब्यूटीफुल हमारा जो झूमर बन के तैयार हो गया है, कितना सुंदर लग रहा है ये बनने के बाद। आप देख रहे हो हमारा ब्यूटीफुल जो लटकन है वो बन के तैयार हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा ना गाइस तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको कैसा लगा। ये देखिए हमारा blouse कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, blouse के झूमर कितने ब्यूटीफुल बनके हमारा तैयार हुआ है। अगर आपको आगे कोई भी blouse सीखना हो तो कमेंट बॉक्स में एक बार ज़रूर लिखिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो वही लेके आऊँगी आपके लिए। आप देख सकते हैं हमारा जो blouse है उसका नेक, झूमर, फ्रंट नेक बनके तैयार हो चुका है। बहुत प्रीटी हमारा जो blouse बनके तैयार हो गया है। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye.